नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल भारतीय संस्कृति में। दोस्तों, वजन घटाने से लेकर त्वचा को सुंदर बनाने तक methi dana का उपयोग कई तरह से किया जाता है। इस आयुर्वेदिक हर्ब का सेवन हाई Blood Sugar और Diabetes को नियंत्रण करने में भी लाभकारी है। यदि आप इनमें से किसी भी बीमारी से पीड़ित हैं तो यहाँ जाने कि कैसे methi dana का उपयोग आपके लिए मददगार साबित हो सकता है। शुगर कम करने में मेथी का योगदान। methi dana में सॉल्युबल फाइबर बहुत अधिक मात्रा में होता है। शरीर में पहुंचने के बाद यह सॉल्युबल फाइबर कार्बोहाइड्रेट की ऑब्जर्वेशन की प्रक्रिया को धीमा करता है। कार्बोहाइड्रेट यानी अपनी जो रोटी, चावल या दूसरे अनाज खाए हैं, methi dana शरीर के अंदर उनके अवशोषण की प्रक्रिया को धीमे करता है। इससे भोजन के पाचन की प्रक्रिया के दौरान आपके रक्त के अंदर ग्लूकोज की मात्रा धीमे धीमे मिलती है और आपके रक्त में शुगर की मात्रा नियंत्रित रहती है। Diabetes में methi dana का दूसरा काम, methi dana में पाए जाने वाले अमीनो एसिड रक्त के अंदर मौजूद शुगर को तोड़ने और उसका स्तर घटाने का काम करते हैं। इससे रक्त में इंसुलिन की मात्रा बढ़ाने में मदद मिलती है और Diabetes नियंत्रण रहता है। Diabetes में methi dana का तीसरा काम, methi dana का नियमित सेवन आपके मेटाबॉलिज्म को सही रखने का काम करता है। आपको बता दें कि यदि शरीर के अंदर आपके खाए हुए भोजन के पाचन के बाद उसके अवशोषित होने और कई हिस्सों में टूटने की प्रक्रिया सही से होती है तो शुगर अपने आप नियंत्रित रहता है। methi dana आपके शरीर की इसी चयापचय की प्रक्रिया को सही बनाए रखने का काम करता है। इससे आप चाहे टाइप वन Diabetes के मरीज हो या टाइप टू Diabetes के मरीज, दोनों ही स्थितियों में आपको मदद मिलता है। कैसे करें मेथी दाने का उपयोग? methi dana को आप दो तरीकों से नियमित उपयोग में ला सकते हैं। पहला तरीका है भोजन बनाते समय उसमें methi dana का उपयोग करें। दूसरा तरीका है कि आप रात को एक चम्मच methi dana पानी में भिगोकर रख दें और अगली सुबह खाली पेट सबसे पहले इसी methi dana को चबाकर खाएं। इसके बाद एक दो घूंट पानी पी सकते हैं। बाकी जो कुछ भी खाना पीना हो वो methi dana खाने के कम से कम तीस मिनट बाद ही खाए, तो ऐसा करना आपके लिए ज्यादा लाभकारी होगा। तो दोस्तों, आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी आप अपनी राय हमें comment करके जरूर बताएं और साथ ही अगर आपको हमारी राय अच्छी लगी तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर comment करना ना भूलें। मिलती हूँ आपको ऐसी ही healhtips के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।